असलाम वालेकुम फ्रेंड्स वेलकम टो दे न्यू सिरीज अफ अल्यूम गोट फार्म तलोजा बक्राइड में काफी मज़ा आया था उजेफा एंड रजजी के साथ हमने बात की थी वी आर अट तलोजा न्यू बंबे कह सकते हैं आप इसे अल्यूम गोट फार्म इस वेरी चीजे देखने मिलेंगी तो श्टार्ट वीडियो तो दोस्तों दा पर्सन इन दा चेक शर्ट मिस्टर उजेफा सलाम वालेकुम अलेकुम एंड यह हमारे रजजी हैं इन दा टी शर्ट ऑफ अल्यूम गोट फार्म कैसे हैं आप दोनों अच्छे हैं मजे में हैं मजे में ह अब देख रहा हूं के काफी बड़े बड़े बखरे देखने मेलें आपके बास जैसे के सौसों कि लोगे शायद बखरे कुछ देखा में अंदर क्या रीजन इतने बड़े बखरे अभी सिलाने का बखरीद बाद ही हम लोग खरदारी करना चालू करते हैं जी और अच्छा अच्छा बड़े बड़े बखरे बिकते रहते हैं तो आपने पास है अब मैं देख सदographic हैं तो आज भी बच्चा भी दिया हैं कि दो बच्चे जो है ना सो बक्रिया भी मिल जाएंगे मलब अंडुल खसी बक्रियां सब चीज अवेलेबल है यहां ठीक है तो आईए आपके बड़े-बड़े दिखाएंगे कि अग्या कि अग्या कि कि अग्या जेफा यह अलग अलग नसल में ना कौन कौन सी ब्रीड में इस रोई कुजरी है नागफनी भी दिख रहा है ना माशालाँ तो एक कर यह कुछ बखरे दिखा दीजिये चलिए तो दोस्तों आप बखरों की फ्रेम देख सकते हैं साइज देख सकते माशालाँ यह दो बखरे देखेंगे हम लोग रज्या इसकी क्या डीटेल से प्लीज बताईए अंदाजा चेंसर सेंगाना भुझ्री भखरा यह जी 85 प्लस है 85 प्लस है अब पंच अभी अभी की है किते दाथ पे अभी तो पुरे दाथ पे तो जो लेगा आप इसी रख के पाल सकते हैं नहीं हंड़ेड प्लस तो इंशाल्ला हो जाएगा अपने पास पलाई पे रख रहे हैं बगरे रख रहे हैं इसकी क्या डीटिल्स है उजेफा यह जमेरा बता है जी और यह नाइंटी प्लस है नाइंटी प्लस होगा भी बहुत इसको भी कर दिए घसे यह जो भी बखर हम यह वाले वीडियो में देखेंगे सब पंच बख रहे हैं ठीक है इनको छोड़ी और भी दो बखरे दिखाते हैं अब बखरा चेक करें दोस्तों आप कि दोस्तों मैं आपको बता दूँ यह बखर इतका टाइम नहीं है लेकिन फिर भी आपको बहुत बड़े-बड़े बखरें दिखा रहे हैं अल्यूम गोड़ फ़ाम पर आपको इस सारे बखरे देखने मिलेंगे रजय जी पहले आप यह बखरी की डीटेल्स बताए प्ली आपसे यह बी अच्छा बनेगा और अच्छा बनेगा ठीक है बहुत जगा है ठीक है उजेफा इसके बारे में बताईए इसकी हाइट कित्ती होगी उजेफा फॉटीवन फॉटीवन के जी वजन एक अंदाज़ा कितना होएगा 95 प्लस यह अब ऐसे बखरे तो रजय जी आ अब सौ किलो के बाद में तो स्लो बढ़ते है बखरे तो आप लोग खाने में और क्या डिफ्रेंट करते हो अब बड़े बखरो के लिए कुछ एक्ष्रा रहता है अपने बास अब कैल्शियम लिवर टॉनिक अब चलता है ठीक है और बड़े जो हैवी बखरे होते हैं उनक दोस्तों गुजिरी और सिरोई के बाद में आप देख रहे हैं यह ब्रांग बखरे बतीसा कलर भी कह सकते हैं आप इनको काफी अच्छी फ्रेम में दोनों बखरे रजे जी यह बखरे के बार में बताए प्लीस जी काफी अच्छा कलर होता है यह दात कित्ते होंगे इसके अगर कोई कस्टमर को रखना है पलाई पे तो इसको आप खसी करके रख देंगे यह अंडूल भी रख सकते हो आप अंडूल बखरे भी रखते हम लोग पलाई पे क्या-क्या डिफरेंस आएका इसको रखने के बाद में अगर खसी करते हैं और इसकी शाइनिंग बढ़ेग तो कलर मासाला कलर देखिए आप सीनाव अगरा भी अच्छा है जगा भी कापी है यह आप थोड़े दिन से तो है अपके बास खाने पीने में कैसे रहते हैं यह नंबर है मतलब एक सावा की लोगा अज उठा लेते हैं माशालों माशालों कोई भराई नहीं है ना चलिए उ तो काफी नॉलेज बढ़ता होगा आपका भी है ना फिडिंग टाइम पर आप देखते हो गौर करते हो बखरे कैसा खा रहे है आप ही दालते तो कोई बखरा जो नहीं खाता है उसको कैसा हैंडल करते आप लो उसको अलग से खिला ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया काफी अची जानकारी दे रहे हैं अपलो रजय जी अगर मैं पूछू है बखरों के रेट क्या है तो 400 पर केजी पर केजी जो भी डांग बखरे है ठीक है तो डांग तो काफी है आपके पास उसके अलावा गुजिरी और सिरोई बखरे कैसे दे रहे हैं गुजरी भी मिल जो जादा बड़े बखरे 85 kg के उपपर उन नक से मिल जाएंगे बहुत बहुत शुक्त है ठीक है और नंबर भी हम दे देंगे है ना चुले तो दोस्तों बखरे आपके सामने कॉन्टेक करें मनसूर भाई का नंबर दूंगा मैं अज़ करें लाएंगे हैं ऐस्यान का नंबर आपके सामने का लाएं भीज़ आपके सामने के खिए। खिपले का ओखरें पेश्टेंज़ कनाे का दो तोस्तों सेरी है और सनले ऊकी हैं है और बहारदे हैं गिए।